कहानी की शुरुआत में हमें एक अनजान कमरे को दिखाया जाता है। इस कमरे में हम देख पाते हैं कि बहुत सारे रोबोट घायल अवस्था में पड़े हुए थे और तभी हमें यहाँ पर एक जुंग नाम की लड़की को दिखाया जाता है। जब उसकी आंख खुलती है तो वो अपने सामने कुछ रोबोट्स को देखती है। जब वे सभी रोबोट जुंग को देखते हैं तो उसके ऊपर हमला करने लगते हैं, लेकिन जुंग भी हार नहीं मानती है क्योंकि वो एक लड़ाकू सोल्जर है। वो इन सभी रोबोट से लड़ती है और उन्हें मार गिराती है। सभी रोबोट को खत्म करने के बाद वो एक कॉल को रिसीव करती है। कॉल पर उसका कमांडर उससे कह रहा था कि तुम्हारी तरफ एक हाई टेक्नोलॉजी वाला रोबोट आ रहा है, तुम्हें उस रोबोट को खत्म करने के लिए उसके पीछे वार करना होगा। और तभी यहीं पर वो रोबोट आ भी जाता है। वो जुंग के ऊपर लगातार फायरिंग कर रहा था, इसलिए जुंग को कवर लेना पड़ जाता है। इसके बाद वो रोबोट जुंग के और करीब आ रहा था और तभी वो मौका देख करके उस रोबोट के ऊपर लगातार फायरिंग करने लगती है। यहाँ पर जुंग को मालूम चलता है कि वो पृथ्वी पर नहीं है, पृथ्वी से दूर एक अनजान ग्रह है, उस पर उसे लाया गया है। अब भागते वक्त जुंग ऑयल के टंकी में छेद कर देती है, जिसकी वजह से ऑयल से वो रोबोट भीग जाता है और जुंग उसके ऊपर फायरिंग करके उसे आग लगा देती है। अब जुंग को लगता है कि उसने रोबोट को मार दिया है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ था। वो रोबोट हाई टेक्नोलॉजी वाला था। वो अपनी आग को बुझा लेता है और जुन को मारने के लिए आगे बढ़ता है। अब उस रोबोट को मारने के लिए जुन को उसके पीछे जाना होगा, जिसके बाद वो जा करके एक जगह पर छुप जाती है, लेकिन वो रोबोट जुन को ढूंढ लेता है और जुन के ऊपर लगातार फायरिंग करने लगता है। ये उसका एक छोटा सा प्लान था रोबोट को फंसाने के लिए, जो कि कामयाब हो जाता है। अब जब रोबोट फंस जाता है तो जुन उसके पीछे की ओर चली जाती है और पीछे जाने के बाद वो रोबोट के बैटरी वाले हिस्से पर वार करने वाली थी, लेकिन तभी उसकी नजर एक डोल के ऊपर चली जाती है और इसी की वजह से उसे गोली लग जाती है। गोली उसके हाथ पर लगी हुई थी और जब वो अपने हाथों को चेक करती है तो वो अपने आप को एक एआई रोबोट देख करके चौंक जाती है। अब यहाँ पर जुन का रोबोटिक सिस्टम ऑफ हो जाता है। अब इसके बाद हमें पता चलता है कि जुन को एक सिमुलेशन कमरे में बंद किया गया था फाइट करने के लिए। अब इसके कुछ समय बाद कुछ लोग उसके कमरे में आते हैं। अब जुन का जो सिस्टम था वो एक प्रकार से मर चुका था और ये लोग उसके डाटा को लेने के बाद उसे रिपेयरिंग रूम में भेज देते हैं। अब इसके बाद हमें पता चलता है कि जुन के जैसे बहुत सारे क्लोन को बनाया गया है ताकि लड़ाई करते हुए जब एक जुन की मौत हो जाए ताकि उसके ब्रेन के डाटा को दूसरे जुन रोबोट में डाल करके उसे ऑन कर दिया जाए। दरअसल बहुत समय पहले जुन की मौत हो चुकी है। ये लोग जुन को जिंदा रखने के लिए उसके जैसा बहुत सारे एआई रोबोट को बनाए हैं और ये लोग उसके ब्रेन को दूसरे एआई रोबोट में डाल देते हैं, जिसकी वजह से वो दोबारा से जीवित हो जाती है और लड़ने के लिए जाती है। अब इसके बाद हमें क्रोनोइड कंपनी के डायरेक्टर किम को दिखाया जाता है। जुन के मर जाने के बाद क्रोनोइड कंपनी ने उसके ब्रेन को खरीद लिया था और अब ये लोग उसके ब्रेन का एक प्रकार से इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पर हमें जुन की बेटी यून को दिखाया जाता है। वो तो नहीं चाहती है कि उसकी माँ के साथ ये सब किया जाए, लेकिन एग्रीमेंट के मुताबिक वो अपनी माँ को बचाने के लिए कुछ कर भी नहीं सकती है। कुछ प्रोफेसर क्रोनोइड कंपनी में आते हैं और यहाँ पर किम इन लोगों को बताता है कि दुनिया का संतुलन बहुत बिगड़ चुका है, पृथ्वी अब मनुष्य के रहने लायक नहीं रह गई है, इसलिए हमने स्पेस कॉलोनी का निर्माण किया है और इस जगह पर एआई रोबोट और इंसान दोनों ही मिल करके रह सकते हैं। पृथ्वी पर जाना सेफ नहीं रह गया है क्योंकि जो लोग बचे हुए हैं वे लोग आपस में लड़ झगड़ रहे हैं। जुंग ई को बार बार इसलिए बनाया जा रहा है ताकि स्पेस में हो रहे लड़ाई को वो रोक सके। दरअसल वो एक बेहतरीन लड़ाकू सोल्जर है और इसलिए हम उसके ब्रेन के डाटा को दूसरे एआई रोबोट में डाल देते हैं, जिसके बाद वो एक प्रकार से जिंदा होकर के फिर से लड़ने लगती है। जिसके बाद प्रोफेसर कहते हैं कि जुंग का ये अठारहवां लड़ाई हो चुकी है और वो हर बार इस लड़ाई को हार क्यों जाती है? आखिर तुम्हारा रोबोट फाइट करके बाहर निकल पाएगा या अंदर ही फंसा रह जाएगा? जल्दी से इस प्रोजेक्ट को पूरा करो वरना हमें इस मिशन को बंद करना पड़ जाएगा। इसके बाद हमें यून को दिखाया जाता है जो अपनी माँ की तस्वीर को देख करके उन्हें याद कर रही थी। अब ये लोग दोबारा से जुन के ब्रेन को दूसरे एआई रोबोट में जीवित करते हैं। जिंदा होने के बाद उसे बहुत तकलीफ और दर्द हो रहा था और इस दर्द और तकलीफ का सामना उसे हर बार करना पड़ता था और इसलिए उसकी बेटी यून को बार बार दुख हो रहा था क्योंकि किम उसकी माँ को बार बार दर्द और तकलीफ दे रहा था। जब जुन जिंदा होती है तो वो कहती है कि मैं अपने शरीर को महसूस नहीं कर पा रही हूँ, आखिर तुम लोगों ने मेरे साथ किया क्या है। अब इसके बाद यून अपनी माँ के रोबोट को बंद कर देती है क्योंकि उसकी माँ को बहुत दर्द का सामना करना पड़ रहा था। उसे ऑफ करने के बाद ये लोग उसके ब्रेन को दोबारा निकाल लेते हैं ताकि उसे फिर से किसी और एआई रोबोट में डाल करके उसे जीवित कर सकें। और यही चीज क्रोनोइड कंपनी यून की माँ के साथ हर बार कर रहा है। काम खत्म हो जाने के बाद यून बाहर आ जाती है। उसके साथ एक इंसान काम कर रहा था जो यून से कहता है, आपकी माँ एक होनहार लड़ाकू सोल्जर थी, मैंने आज तक उनके जैसा कोई भी सोल्जर नहीं देखा था। वो एक सुपर हीरो हैं और मैं उनका बहुत बड़ा फैन हूँ। इसके बाद यून बताती है कि जब मेरी माँ को पता चला कि मुझे ट्यूमर की बीमारी है तो वो मेरा इलाज करने के लिए मुझे हॉस्पिटल में लेके गई, लेकिन ऑपरेशन करने की फीस इतनी ज्यादा थी कि उतने पैसे हमारे पास नहीं थे, इसलिए मेरी माँ ने क्रोनोइड कंपनी को साइन कर लिया, जिसके बदले में कंपनी ने उन्हें अच्छे खासे पैसे दिए और मेरा इलाज हो पाया। लेकिन मैं अभी भी यही सोचती हूँ कि क्या मेरी माँ मुझसे अभी भी नाराज हैं क्योंकि वो मेरी वजह से ही लड़ने के लिए गई थी। अब इसके बाद यून जा करके ट्रेन में बैठ जाती है क्योंकि वो एंथेटिक जांच करवाने के लिए जा रही थी। यहाँ पर वो एक माँ और बेटी को बात करते हुए देखती है, जिसके बाद यून भी अपनी माँ के बारे में याद करने लगती है। ये सीन उस समय का था जब यून बहुत छोटी थी और उसके ट्यूमर का ऑपरेशन होने के लिए जा रहा था। उसकी माँ उससे कहती है कि किसी काम से मैं बाहर जा रही हूँ, तुम्हारा ऑपरेशन खत्म हो जाने से पहले ही मैं तुम्हारे पास आ जाऊंगी। जाने से पहले वो अपनी बेटी को गले लगा लेती है, लेकिन उसे नहीं पता था कि वो अपनी बेटी को आखिरी बार गले लगा रही है। खैर अब इसके बाद हमें प्रेजेंट टाइम में यून को दिखाया जाता है जो एक डॉक्टर के पास जाती है। वो एंथेटिक जांच करवाने के लिए गई थी। ये जांच पूरा हो जाने के बाद सामने वाले को मालूम चल जाता है कि वो रोबोट है या इंसान। जब डॉक्टर उसे जांच करते हैं तो उसे मालूम चल जाता है कि वो इंसान है और यहाँ पर डॉक्टर उसकी बीमारी के बारे में बताते हैं। ये वही बीमारी है जो बचपन में हुई थी। ट्यूमर का ऑपरेशन तो हो गया था लेकिन वो ठीक नहीं हुई थी।
और अब धीरे धीरे उसके शरीर में ट्यूमर बढ़ रहा है और इस तरीके से वो सिर्फ तीन महीने के ही मेहमान है। इसके बाद डॉक्टर कहते हैं कि अगर तुम अपने ब्रेन को किसी रोबोट के अंदर जीवित रखना चाहती हो तो कर सकती हो, लेकिन डोनेशन से पहले आपको पता होना चाहिए कि तीन प्रकार के डोनेशन अवेलेबल हैं। पहले और दूसरे में आपको इंसान का दर्जा दिया जाएगा और सम्मान भी मिलेगा, लेकिन जो तीसरा है उसमें आपको इंसान का दर्जा नहीं दिया जाएगा। जिस कंपनी को आप डोनेट करोगी वो आपका किसी भी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। यह सुनने के बाद यून कहती है कि ठीक है, मैं सोचने के बाद तुम्हें बता दूंगी। अब इसके बाद डॉक्टर चार्जिंग मोड में चला जाता है क्योंकि वो भी एक एआई रोबोट है, उसके ब्रेन को रोबोट के अंदर जीवित किया गया है। अब इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जुन के दिमाग को अब दूसरे रोबोट के अंदर डाला जा रहा था क्योंकि उसे फिर से फाइट करने के लिए तैयार किया जा रहा था। इसके बाद ये लोग फिर से जुन को सिमुलेशन रूम में लेकर जाते हैं। कमरे में जाने के बाद वो फिर से घायल पोजीशन में लेट जाती है। किम को बस यही इंतजार है कि वो फाइट करके किसी भी तरीके से उस रोबोट को मार दे। किम कहता है कि इस बार जुन के पैरों पर गोली मार करके उसे घायल कर दो, जिसके बाद उसके लोग जुन के पैरों पर गोली मार देते हैं और उसके रोबोट को लड़ाई करने के लिए फिर से स्टार्ट कर देते हैं। स्टार्ट होने के बाद दर्द की वजह से जुन को बहुत तकलीफ हो रहा था, लेकिन फिर भी वो हार नहीं मानती है, वो लड़ती है रोबोट से, लेकिन घायल होने की वजह से ज्यादा समय तक फाइट नहीं कर पाती है और फिर से जो उसके दिमाग के अंदर जीतने की उम्मीद थी वो खत्म हो जा रही थी। लेकिन तभी उसका दिमाग उसे लड़ने के लिए एक और उम्मीद दे देता है, जिसके बाद वो उठती है और रोबोट को बहुत मारती है, लेकिन तभी पीछे से उसके सर में फिर से गोली लग जाती है और वो खत्म हो जाती है। लेकिन इस बार उसके दिमाग में जीतने की ये जो उम्मीद जगी थी ये सबसे अलग था। इतने सारे एक्सपेरिमेंट में ये पहली बार हुआ था। अब इसके बाद फिर से जुन के रोबोट से उसके डाटा को निकाल लिया जाता है। इनके कंपनी में प्रेसिडेंट आए थे और उनसे मिलने के लिए यून और किम दोनों जाते हैं। यहाँ पर हमें मालूम चलता है कि किम भी एक एआई रोबोट है जिसे प्रेसिडेंट ने बनाया है। यहाँ पर वो किम को साइलेंट कर देते हैं क्योंकि वो सिर्फ यून से बात करना चाहते हैं। इसके बाद वो यून से कहते हैं कि स्पेस में जो लड़ाई हो रही थी संयुक्त शक्ति ने लड़ करके उस लड़ाई को खत्म कर दिया है, मतलब कि अब हमें लड़ाकू सोल्जर्स की कोई जरूरत नहीं है। तुम कंपनी में जो लड़ाकू रोबोट को तैयार कर रही हो उसे बंद कर दो, क्योंकि अब हमें लड़ाकू सोल्जर्स की कोई जरूरत नहीं है। तुम्हें अब घर के एंड्रॉइड को बनाने पर ध्यान देना चाहिए। ऐसा एंड्रॉइड बनाना शुरू करो जो लोग घर में इस्तेमाल करें। घरेलू वाले रोबोट बनाओ ताकि लोग उसे खरीदे और अपने घर में इस्तेमाल करें। और अब इस प्रोजेक्ट को यहीं पर खत्म करके बंद कर दो। अब यून को प्रेसिडेंट की बात माननी पड़ जाती है, हालांकि वो नहीं चाहती थी कि उसकी माँ का जो प्रोजेक्ट चल रहा है वो बंद हो जाए। अब इस प्रोजेक्ट को बंद करना था, इसलिए किम जुन को दोबारा जिंदा करता है। वो ये जानने के लिए उसे जिंदा करता है कि वो बार बार जंग में हार क्यों जा रही थी। उसके दिमाग में जो उम्मीद जगी थी उसे जगाने के लिए वो जुन के हाथों को काटने लगता है, लेकिन इस समय उसके दिमाग के अंदर दर्द के अलावा और कुछ भी नहीं पता चल रहा था। जब किम को कुछ पता नहीं चलता है तो वो जुन के ऊपर जा करके उसके पैरों पर गोली मार देता है और फिर से उसे स्टार्ट करने के लिए कहता है, लेकिन उसके लोग उसे स्टार्ट नहीं कर पा रहे थे। तभी यून कहती है कि वो अब स्टार्ट नहीं होगी क्योंकि उसका सारा कंट्रोल मैंने ले लिया है। इसके बाद किम बहुत गुस्सा हो जाता है और वो यून के पास जा करके उसे स्टार्ट करने के लिए कहता है। वो उसे जान से मारने की धमकी भी देता है। तभी यहीं पर एक लड़की आ जाती है जो किम से कहती है कि उसे प्रेसिडेंट ने बुलाया है। इसके बाद किम गुस्से से प्रेसिडेंट के पास चला जाता है। अब उसके चले जाने के बाद सभी लोग जुंग को बंद करके चले जाते हैं। लेकिन जब यून एक कमरे से होकर के गुजर रही थी तो तभी उसे एक अजीब आवाज सुनाई देती है। कमरे में से वही इंसान बाहर आता है जो उसकी मोम की प्रशंसा कर रहा था। यून को कुछ गड़बड़ लगता है, इसलिए वो अंदर चेक करने के लिए जाती है, जहाँ पर वो देखती है कि वो इंसान उसकी मोम के रोबोट के साथ इंटीमेट होने की कोशिश कर रहा था। यून को यह देख करके उसे बहुत बुरा लगता है और वो उस इंसान को मारने लगती है। जिसके बाद वो इंसान कहता है कि ये मैं अपनी मर्जी से नहीं कर रहा हूँ, बल्कि प्रेसिडेंट ने मुझे इसके साथ ऐसा करने के लिए कहा है, क्योंकि अब ये लड़ाकू सोल्जर नहीं रह गई है, अब इसे घर में इस्तेमाल किया जाने वाला है, इसलिए मैं इसके साथ ऐसा कर रहा हूँ और एग्रीमेंट के मुताबिक हम इनके साथ कुछ भी कर सकते हैं। इसके बाद यून शांत हो जाती है और यहाँ से चली जाती है। यहाँ से जाने के बाद वो अपनी माँ के पास जाती है। उसके दर्द को कम करने के बाद वो अपनी माँ को स्टार्ट कर देती है। स्टार्ट होने के बाद इस समय उसकी माँ को बहुत कम दर्द हो रहा था। इसके बाद उसकी माँ कहती है कि तुम लोगों ने मुझे कहाँ पर लाया है और ये मेरे साथ क्या कर रहे हो, मैं अपने शरीर को महसूस नहीं कर पा रही हूँ। इसी के साथ वो ये भी कहती है कि आज मेरी बेटी का ऑपरेशन होने वाला था, मुझे उसके पास जाना है, पता नहीं वो कैसी होगी। यहाँ पर हमें मालूम चलता है कि उसकी जो उम्मीद थी वो उसकी बेटी थी। वो अपनी बेटी के एक उम्मीद से रोबोट से फाइट कर रही थी। इसके बाद यून कहती है कि तुम्हारी बेटी का ऑपरेशन हो चुका है और वो बिल्कुल ठीक है। यह सुनने के बाद उसकी माँ को थोड़ा राहत मिलता है। उसकी माँ कहती है कि मुझे आखिरी बार अपनी बेटी से जा करके मिलना था, क्या तुम लोग मुझे यहाँ से जाने दे सकते हो? आते वक्त उसने मुझे एक गुड्डा दिया था, मैं उस गुड्डे को अपनी गुड़िया को वापस लौटाना चाहती हूँ। यह बात सुनने के बाद यून बहुत जोर जोर से रोने लगती है और यहाँ पर हमें यह भी मालूम चलता है कि इसी गुड्डे की वजह से वो जंग में हार जा रही थी। अब उसकी माँ को आखिरी बार लड़ाई के लिए भेजा जाता है क्योंकि इसके बाद वो अब बंद होने वाली है, इसलिए अब उसकी बेटी के पास ये आखिरी मौका है। वो अपने लैपटॉप को अपनी माँ के ब्रेन से कनेक्ट करती है और अपनी माँ के दिमाग से उनकी बेटी का जो याददाश्त था वो मिटा देती है, यानी कि अब उसे याद नहीं रहेगा कि उसकी भी कोई बेटी है और वो बेटी के लिए ही लड़ रही है। अपनी माँ को बेहोश करने के बाद यून उसे बताती है ये तुम्हारा आखिरी जंग है और इस जंग को खत्म हो जाने के बाद ये लोग तुम्हें कोमा में डाल देंगे। अब इसके बाद उसे सिमुलेशन रूम में डाल करके एक्टिवेट कर दिया जाता है। किम इस जंग को ज्यादा सीरियस नहीं ले रहा था क्योंकि उसे पता था कि वो वहीं पर जा करके फिर से हार जाएगी और ठीक ऐसा होता भी है। उसी जगह पर जा करके फिर से जुंग को गोली लग जाती है। खैर अब जंग खत्म हो जाने के बाद किम यहाँ से जाने लगता है, लेकिन जाने से पहले वो अपने लोगों से कहता है कि उसके डाटा को ले लो और इस प्रोजेक्ट को यहीं पर बंद कर दो। किम के चले जाने के बाद यून उसके पीछे आती है। इधर ये लोग भी जुंग को जिंदा करने के बाद उसे अपने साथ लेकर जा रहे थे। इधर किम को कुछ याद आता है तो वो भागते हुए लैब की तरफ जाता है। लैब में जाने के बाद वो अपने लोगों से कहता है कि उस जंग वाले वीडियो को फिर से प्ले करो और यहाँ पर किम को मालूम चल जाता है कि इस बार आखिरी में जुन को गोली नहीं लगती है, यानी कि इस बार जुन घायल नहीं हुई है, वो बिल्कुल ठीक ठाक है। इसके बाद किम रेड अलार्म बजाने के लिए कहता है। इधर ये लोग जुन को अपने साथ लेकर जा रहे थे, लेकिन वो इन लोगों को मार देती है। किम को मालूम चल जाता है कि इस बार जुन भागने की कोशिश करेगी, इसलिए वो अपनी कंपनी में पुलिस को बुला लेता है ताकि वो भाग करके जाने न पाए। इसके बाद किम जा करके अपने एआई रोबोट को स्टार्ट कर देता है और वो अपने एआई रोबोट को भेज देता है जुन को पकड़ने के लिए। इधर जब जुन कमरे में आती है तो उसे मालूम चलता है कि उसके जैसे बहुत सारे क्लोन को बनाया गया है और तभी यहीं पर वो एआई रोबोट आ जाते हैं, लेकिन वो रोबोट जुन को पकड़ नहीं पाते हैं क्योंकि वो एक लड़ाकू सोल्जर है और उसे पकड़ पाना इन लोगों की बस में नहीं था। लेकिन एक रोबोट पीछे से आकर के उसे घायल कर देता है, लेकिन तभी यून आ करके अपनी माँ को बचा लेती है। यून अपनी माँ से कहती है कि तुम्हें यहाँ से फौरन भागना होगा वरना वे लोग आकर के तुम्हें पकड़ लेंगे। और तभी यहीं पर पुलिस आ जाती है और वो जुंग को ढूंढने लगती है और तभी जुन इन लोगों के सामने आ जाती है और ये लोग जुन को शूट करके जान से मार देते हैं। यून ने एक जख्मी रोबोट को पकड़ा था और उसे वो लेकर के बाहर चली जाती है। बाहर चले जाने के बाद इन लोगों को मालूम चलता है कि इस रोबोट के अंदर जुन का दिमाग तो है ही नहीं। इसके बाद जब पुलिस कैमरे के डाटा को चेक करती है तो उसे मालूम चलता है कि यून ने अपनी माँ के ब्रेन को उस रोबोट में डाल दिया था जिसे वो अपने साथ बाहर लेके गई है। मतलब कि अब उसकी माँ उस रोबोट में जीवित हो गई है। और जब ये बात पुलिस को मालूम चला तो काफी देर हो चुकी थी। ये लोग बाहर आ जाते हैं और बाहर आ करके एक ट्रेन पकड़ लेते हैं, लेकिन कुछ समय बाद इन्हें मालूम चलता है कि इस ट्रेन में पहले से ही किम मौजूद था और वो अपनी गन को निकाल करके यून को शूट कर देता है, जिसके बाद जुन आ करके किम को बहुत मारती है और इस फाइट के बीच में किम बहुत जख्मी हो जाता है। जब वो अपने आप को आईने में देखता है तो उसे मालूम चलता है कि वो भी एक एआई रोबोट है। वो प्रेसिडेंट का सिर्फ एक खिलौना था, उसे इस्तेमाल किया जा रहा था। लेकिन ये बात जानने के बाद किम को ज्यादा दुख नहीं होता है क्योंकि उसे लगने लगता है कि अब उसके अंदर भी रोबोट वाले पावर आ गए हैं और वो किसी को भी हरा सकता है। इसके बाद वो जा करके जुन के ऊपर हमला कर देता है और इन दोनों के बीच में फाइट होने लगती है। इस फाइट के बीच में ट्रेन का नीचे वाला डब्बा टूट जाता है और उस टूटे हुए डिब्बे में किम फंस चुका था, जिसके बाद डिब्बा टूटने की वजह से वो डिब्बे के साथ नीचे गिरने लगता है और एक धमाके के साथ उसकी मौत हो जाती है। इसके बाद यून अपनी माँ को ऊपर खींच लेती है, जिसकी वजह से उसकी जान बच जाती है और वो अपनी माँ से कहती है कि तुम यहाँ से भाग जाओ, वे लोग तुम्हारे साथ बहुत गलत करने वाले हैं। इसके बाद उसकी माँ आखिरी बार अपनी बेटी से गले मिलती है, जिस तरीके से वो बचपन में मिला करती थी। और इसके बाद वो अपनी बेटी को छोड़ करके काफी दूर चली जाती है। खैर मूवी तो बहुत अच्छी थी, अगर आपको भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे ये जरूर बताना कि उसकी माँ अपनी लाइफ को अब किस तरीके से व्यतीत करेगी। मतलब कि वो तो एक रोबोट है, इंसान तो है नहीं, तो वो अपनी आजाद जिंदगी को कैसे जिएगी। वैसे हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका दिल से शुक्रिया।